माँ आदिशक्ति के पावन और पवित्र नौ दिन, इन नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। नवरात्र के इन पावन दिनों को लेकर भक्तों के मन में विशेष आस्था और विशेष श्रद्धा होती है। आज नवरात्र का प्रथम दिन यानी माँ शैलपुत्री का दिन है। तो आज के दिन कैसे माँ शैलपुत्री को प्रसन्न किया जाए, कैसे हो घट स्थापना, कैसे माँ की पूजा की जाए, इस बारे में आज हम बात करेंगे। और इस बारे में तमाम जानकारी के लिए इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य नवीन कौशिक जी। चलिए सबसे पहले मिलकर आचार्य जी का स्वागत करते हैं। आचार्य जी, बहुत स्वागत करूंगी कार्यक्रम में आपका।
धन्यवाद। जय माता दी।
तो आचार्य जी, नवरात्रों की शुरुआत हो चुकी है। सबसे पहले तो अगर बात की जाए, आज प्रथम नवरात्रा है, माँ शैलपुत्री का नवरात्रा है। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी माँ शैलपुत्री के बारे में, उनके स्वरूप के बारे में। मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को बताएं।
जैसा कि आपने कहा है कि पहला नवरात्र शैलपुत्री का होता है और प्रथम दिन शैलपुत्री देवी की पूजा की जाती है, तो ये बात बिल्कुल सही है कि जब नवरात्र शुरू होते हैं तो पहला स्वरूप माता शैलपुत्री का आता है और हम पहले दिन माता शैलपुत्री की पूजा करते हैं। शैलपुत्री नाम इसलिए है क्योंकि पर्वतराज हिमालय की पुत्री हैं। शैल अर्थात पहाड़, शैल का मतलब है पर्वत, और पर्वत की पुत्री होने की वजह से शैलपुत्री नाम कहा गया है और शैलपुत्री के नाम से हम देवी के स्वरूप को जानते हैं। अगर हम पौराणिक कथाओं के अनुसार जाते हैं तो माता सती जब सती के बाद उन्होंने, जब वो सती हो गई, उसके बाद जब उन्होंने पुनर्जन्म लिया तब वह पर्वतराज हिमालय के यहाँ पर जन्म लिया। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने की वजह से नाम शैलपुत्री है और सती होने के उपरांत जब पर्वतराज हिमालय के यहाँ पर जन्म हुआ तब ही उनका नाम शैलपुत्री रखा गया। और कुछ लोग देवी उमा के नाम से भी शैलपुत्री को जानते हैं। और शैलपुत्री जो स्वरूप है माता का, ये बहुत ही सुंदर है, बहुत ही भव्य है। माता शैलपुत्री के दाएं हाथ में त्रिशूल है और बाएं हाथ में कमल का पुष्प है। जहां दाएं हाथ में त्रिशूल से संकेत करती हैं कि दैत्यों का, पापियों का, कुविचारियों का नाश करने के लिए, उनको सबक सिखाने के लिए, उनको दंडित करने के लिए यह रूप धारण किया है, यह दिखाया है। इसी ही प्रकार से बाएं हाथ में कमल का पुष्प शांति, सुख और विद्या। विद्यार्थियों के लिए तो बहुत ही अच्छा स्वरूप है, विद्यार्थियों के लिए तो बहुत ही अच्छा navratra पर्व और पहला दिन कहा जाता है। तो ऐसी परिस्थिति में ऐसे पर्व पर विद्यार्थियों को तो विशेष रूप से माता शैलपुत्री की पूजा करनी चाहिए और इतने भव्य स्वरूप का पूजन हमें अवश्य ही करना चाहिए। जी।
जी आचार्य जी, माँ शैलपुत्री के स्वरूप की बात हुई और उनकी कथा की भी बात हुई, लेकिन आज के दिन का विशेष महत्व होता है क्योंकि आज के दिन घट स्थापना की जाती है। तो मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को आज के दिन घट स्थापना जो होती है वो कैसे होती है और क्या विधि है, इसके बारे में हमारे दर्शकों को ज़रूर बताएँ।
देखिए, घट स्थापना, पहली बात तो हम घट स्थापना ही क्यों कहते हैं, क्योंकि पहले के समय पर आपने देखा होगा कि लोग कहते थे सुपात्र और कुपात्र, व्यक्तियों की पहचान होती थी सुपात्र और कुपात्र। आज भी अगर बहुत पुराने लोग आपको मिलेंगे तो वो प्रायः अपनी यात्रा के साथ या कोई भी शुभ कार्य करते हुए, कोई भी अच्छा कार्य करते हुए वह अपने साथ एक लोटा जरूर रखते हैं। आज भी पुराने किसी व्यक्ति से मिलें या किसी महंत या अपने किसी गुरुजी से मिलें, तब उनसे पूछिएगा कि सुपात्र और कुपात्र क्या होता है। तो सुपात्र मतलब जिसके साथ पात्र हो, जिसके साथ लोटे को हम पात्र भी कहते हैं। पात्र का मतलब बर्तन भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर विशेषतः लोटे को कहा जाता है कि एक तांबे का पात्र हो, एक स्टील का या पीतल का पात्र हो, तो लोटे को स्पेसिफिकली कहा जाता है, विशेष रूप से कहा जाता है। अब घट स्थापन जो है, जैसे कि हमने कहा कि हर कार्य के लिए सुपात्र होना, सुयोग्य होने के साथ साथ सुपात्र होना अनिवार्य है। इसी प्रकार से आप कोई भी कार्य करें घर में, शादी, विवाह, गृह प्रवेश या अन्यत्र कोई भी ऐसा शुभ कार्य हो, तो आप देखिएगा वहां पर एक लोटा, लोटे के ऊपर लोटे का जो कंठ होता है, लोटे का कंठ माना जाता है जहां पर एक ग्रिपिंग बनती है हाथ से पकड़ने की, वहां पर कलावा बांधा जाता है। और हम उसमें कहते भी हैं, मंत्र में कहते हैं, कलशस्य मुखे विष्णु कंठे रुद्र समाश्रिता, वो कंठ मान, माना जाता है। तो कंठे रुद्र समाश्रिता, वहां पर भगवान रुद्र का निवास कहा गया है, शास्त्र सम्मत है। अब बात करते हैं कि कलश स्थापन इसीलिए होता है क्योंकि जब भी हम कुछ शुभ कार्य करते हैं, और navratra से शुभ तो और कुछ हो ही नहीं सकता है। आप ये देखिए कि अगर हम बात करें सर्दियों का, जब ऋतु शुरू होती है, शरद ऋतु शुरू होती है, ठंडियां शुरू होती हैं, शीतकालीन सत्र शुरू होता है, ठंडियां सर्दियों का मौसम आता है, ऐसी परिस्थितियों में सभी त्योहारों की शुरुआत नवरात्रों से होती है। अब नवरात्रों के बाद देखिए, त्योहारों का सीजन, त्योहारों का माहौल पूरे समाज में बहुत अच्छे से, और बड़ी विशेष बात है कि यदि पूरे वर्ष भी कहीं व्यवसाय, नौकरी या काम धंधे कहीं डिस्टर्ब हो, तब भी इस बात को महसूस करके देखिएगा कि नवरात्रों के बाद प्रायः सबके पास थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत अच्छे और बहुत अच्छे के रूप में काम आता है। लोग बहुत थोड़ा सा, थोड़े लेवल पर मैं कहूंगा कि खुश होते हैं, प्रसन्न चित्त रहते हैं।
कोई कोई थोड़ा कम रूप में होता है, कोई बहुत ज़्यादा रूप में होता है, ये डिपेंड करता है हर व्यक्ति विशेष पर। अब बात आती है कलश स्थापन की, क्योंकि जब हम नवरात्र की प्रारंभ कर रहे हैं, देवी की उपासना की बात कर रहे हैं, देवी के आवाहन की बात कर रहे हैं, देवी को प्रसन्न करने की बात कर रहे हैं, तो पहले हमें सुपात्र होना अनिवार्य है। तो सुपात्र होने के लिए हम घट स्थापन करते हैं, कलश की स्थापना करते हैं। और कलश की स्थापना अगर हम इस वर्ष बात कर रहे हैं, 2020 शारदीय नवरात्रों की बात कर रहे हैं, तो 17 अक्टूबर 2020 को सुबह ग्यारह बजकर के चौंतीस मिनट से लेकर के बारह बजकर के चौबीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहने वाला है। और अभिजीत मुहूर्त से अच्छा कोई और समय नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है, हम वृश्चिक लग्न में भी घट स्थापन कर सकते हैं। यदि हम नौकरी पेशावर हैं या कहीं हमें बहुत अर्जेंटली जाना है तो हम सुबह साढ़े छः से लेकर के और साढ़े नौ बजे के बीच में भी घट स्थापन कर सकते हैं। लेकिन यदि हम छुट्टी पर हैं, हम घर में हैं और हमारे पास पर्याप्त समय है, तो ऐसी परिस्थिति में हमें अभिजीत मुहूर्त में ही घट स्थापन करना चाहिए। तो घट स्थापन के मुहूर्त की अगर हम बात कर रहे हैं तो ग्यारह बजकर के चौंतीस मिनट प्रातः से लेकर के और मध्याह्न काल बारह बजकर के चौबीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। इसमें हमें विधि पूर्वक घट स्थापन करना चाहिए। एक सुंदर सा कलश ले और कलश को सजा लें। जितना अच्छा कलश सजाएंगे उतने अच्छा देवी की प्रसन्नता के पात्र बनेंगे, उतना ही अच्छी, उतनी ही अच्छी कृपा हम पर देवी की रहेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। कलश को सजा लीजिए और कलश के ऊपर एक नारियल रखिए। नारियल रखने के बाद कलश पर मौली बांधिए, रोली से तिलक कीजिए और कलश पर एक पुष्प माला, खास करके गेंदे की माला जो है चढ़ाना बहुत उचित है, बहुत ही शास्त्र सम्मत है, बहुत ही सुंदर है और बहुत ही शुभ है, ऐसा शास्त्र सम्मत माना जाता है। जी।
जी आचार्य जी, यदि आज के रंग की बात करें तो माँ शैलपुत्री को कौन सा रंग बहुत अधिक प्रिय है, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
माता शैलपुत्री को श्वेत कलर यानी कि सफेद रंग अत्यधिक प्रिय है। उनको पुष्प के रूप में भी श्वेत रंग पसंद है, उनको खाद्य पदार्थ के रूप में भी श्वेत रंग ही पसंद है। और अगर हम बात करें तो माता शैलपुत्री का वाहन भी वृषभ है, यानी कि बैल है, जो कि ऑलरेडी स्वाभाविक तौर पर श्वेत है। तो माता शैलपुत्री को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि उनको श्वेत रंग पसंद है। अगर हम माता शैलपुत्री को पुष्प अर्पित करने की बात करें, अभी जो हम बात कर रहे थे घट स्थापन पर, तो घट स्थापना के समय पर या कलश के ऊपर हम गेंदे की माला चढ़ाएं, लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं माता को पुष्प चढ़ाने की, तो माता को हमें श्वेत रंग यानी कि सफेद रंग का पुष्प अर्पित करना चाहिए, इसमें कोई संदेह नहीं है। ये शास्त्र सम्मत कहा गया है। किंतु विशेष बात यह है कि जो साधक हो, अर्थात जो पूजा करने वाले व्यक्ति हो, वो स्वच्छ और पीले रंग का वस्त्र धारण करें। अर्थात हम नहा धो करके अच्छे वस्त्र, साफ वस्त्र पहने और यदि संभव हो सके तो हमें पीला वस्त्र पहनना चाहिए। यदि पीला उपलब्ध न हो तो हम ऑफ वाइट, क्रीम कलर या कोई और अन्य लाइट कलर यानी कि कोई हल्के रंग का वस्त्र पहने। प्रायः कोशिश करनी चाहिए कि हमें डार्क ब्लू, डार्क ग्रीन या फिर ब्लैक इत्यादि से बचा जा सके, यानी कि काला या फिर कोई ऐसा गहरा रंग हमें नहीं पहनना है। पूरी कोशिश होनी चाहिए कि हम पीला वस्त्र धारण कर सकें। यदि पीला नहीं धारण कर सकते हैं तब हमें क्रीम इत्यादि अन्य कलर पर, अन्य रंगों पर जाना चाहिए। इससे माता अत्यधिक प्रसन्न होती हैं, क्योंकि जो देवी को प्रसन्न है वह हम अर्पित कर रहे हैं। देवी को जो पुष्प पसंद है हम वह अर्पित कर रहे हैं, जो भोग पसंद है हम वो अर्पित कर रहे हैं, एक अच्छा कलश भी पसंद है हम वह अर्पित कर रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में देवी अपने साधक का स्वरूप भी देखती हैं, साधक स्वच्छ है नहीं है। और यदि साधक ने पीले वस्त्र पहने हो तो देवी अत्यधिक प्रसन्न होती है। कैसे? अगर हम घर में भी देखते हैं और हमें कोई ब्लू कलर पसंद है, रेड कलर पसंद है या कोई लाइट कलर पसंद है और हमारे ही घर का कोई बच्चा वैसा ही कोई सुंदर कलर अगर, अगर पहनता है तो हमें कितनी प्रसन्नता होती है। और माता तो जगत माता है, तो जगत माता है जब वो अपने साधक को, अपने बच्चों को वो अच्छे रंगों में देखेंगे या उन वस्त्रों में देखेंगे तो यकीनन निसंदेह उनका मन और भी अत्यधिक प्रसन्न होगा और आपको अपनी मनवांछित फल की प्राप्ति होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जी
जी आचार्य जी, हमने जाना कि माँ का स्वरूप कैसा है और माँ को कौन सा कलर बेहद प्रिय है। आगे अगर बात करें आज के दिन पूजन विधि के बारे में, तो मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को ज़रूर बताएं।
बिल्कुल। पूजन विधि में जैसा हमने प्रारंभ से शुरू किया, हमने एक अच्छा कलश वहां पर स्थापित किया। कलश स्थापित करने के बाद हम पूजा की विधि कैसे तैयार करें, किस प्रकार से हमें पूजा करनी चाहिए, हम बहुत सूक्ष्म और अच्छे तरीके से समझने की, हम जल्दी में भी कोशिश करेंगे, छोटे पे भी जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम उसका प्रॉपर विवरण भी जानने की कोशिश करेंगे, यानी कि गागर में सागर भरने की कोशिश करेंगे। कैसे कर सकते हैं? हमें माता का पूजन बहुत ही अच्छे तरीके से करना चाहिए, विधि विधान से करना चाहिए। हमें सबसे पहले ज्योति जलानी चाहिए, एक अखंड ज्योति जलानी चाहिए। ज्योति जलाने का तात्पर्य शास्त्र सम्मत यह कहता है, जब भी हम कोई पूजा करते हैं तब भी सबसे पहले ज्योत जलाई जाती है, क्योंकि अग्निदेव को हम साक्षी मानते हैं और अग्निदेव को साक्षी मानते हुए सबसे पहले ज्योत ही जलाई जाती है। तो पहले नवरात्रि वाले दिन हमें एक अखंड ज्योत, देसी घी की एक अखंड ज्योत जलानी चाहिए। अब वो आप किसी बड़ी ज्योत में जला सकते हैं, किसी कटोरी में जला सकते हैं, या जो भी पात्र या जो भी व्यवस्था आपके पास उपलब्ध है, सबसे पहले हमें ज्योत जलानी चाहिए। अखंड ज्योत जलाने के बाद कुछ जौ लेकर के रेत में मिलाएं और रेत में मिला करके किसी ऐसे बर्तन में रखें। यदि हम खुले स्थान पर रख सकते हैं और चूहे इत्यादि या किसी जीव जंतु का कहीं कोई भय नहीं है तो हम खुले में भी रख सकते हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए जो मट्टी का सकोरा या मट्टी का जो बर्तन आता है, जिसमें अगर हम समझने के लिए, जिसमें कई बार हम कबूतरों के लिए या पक्षियों के लिए पानी इत्यादि भरने के लिए एक छोटे छोटे बर्तन को रखते हैं, ऐसे एक बर्तन में कुछ रेत लें और रेत के अंदर कुछ जौ मिला लें और जौ मिला करके हम उसको ऐसे मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद थोड़ा पानी उसमें डालें और वहाँ पर हमें हरियाली के तौर पर, धन और धान्य के तौर पर हमें वो वहाँ पर स्थापित करना चाहिए। उसके पास में ही कलश स्थापित होना चाहिए। इसके बाद एक थाली ले लें और थाली के अंदर एक स्वास्तिक बनाएं। स्वास्तिक बनाने के बाद में वहां पर गणपति जी की स्थापना करें, क्योंकि गणपति जी की आराधना और पूजा के बिना तो वैसे भी किसी प्रकार की पूजा को संपन्न होना हम उचित शास्त्र सम्मत ही नहीं मानते हैं। और हमें गणपति की पूजा के बिना किसी अन्य पूजा का, यानी कि किसी भी देवी के स्वरूप का, किसी भी देव के स्वरूप का या अन्य अन्यत्र किसी भी प्रकार की पूजा का कोई भी अच्छा और पूर्ण फल नहीं मिलता है। तो इसलिए गणपति आराधना सर्वप्रथम है। तो हमें सबसे पहले एक स्वास्तिक बना करके और एक सुपारी के ऊपर हम कलावा लपेट दें। यदि सुपारी और कलावा मौली अगर हमारे पास में नहीं है तो उस परिस्थिति में हम गणपति जी की कोई छोटी प्रतिमा, बिल्कुल हम कोशिश करें कि कोई छोटी ही प्रतिमा हो, छोटी प्रतिमा को उस थाली के अंदर हम स्थापित करें और स्थापित करने के बाद गणपति जी को हम दुर्वा चढ़ाएं, जनेऊ चढ़ाएं और जनेऊ चढ़ाने के साथ तिलक, चंदन इत्यादि का तिलक करें। यदि संभव हो तो छोटे-छोटे वस्त्र पहना दें और गणपति जी की आराधना करने के बाद देवी का पूरा श्रृंगार करें, क्योंकि गणपति जी की पूजा के बाद नंबर आता है प्रधान देवी का और प्रधान देवी यहाँ पर है माता शैलपुत्री यानी कि दुर्गा।
नवरात्र में हम दुर्गा जी की आराधना करते हैं, पूजा करते हैं। ऐसी परिस्थिति में हमें दुर्गा जी का शैलपुत्री, माता शैलपुत्री का हमें श्रृंगार करना है, उनकी पूजा करनी है। तो श्रृंगार में सबसे पहले उन्हें एक अच्छी लाल चुन्नी ओढ़ाएं। चुन्नी चुन्नी ओढ़ाने के बाद उनको श्रृंगार इत्यादि जैसे चूड़ी, बिंदी इत्यादि वहाँ पर अर्पित करें। अर्पित करें यदि प्रतिमा के रूप में है, यानी कि दुर्गा जी की आपके पास में कोई बड़ी प्रतिमा है तो वहाँ पर आप उनको बिंदी लगा भी सकते हैं, उनको आप चूड़ियाँ पहना भी सकते हैं, आप उनको अन्य वस्त्र भी पहना सकते हैं। लेकिन यदि प्रतिमा बहुत छोटी है और वहाँ पर हम बिंदी इत्यादि लगा नहीं सकते हैं तो उस परिस्थिति में हमें माता को श्रृंगार अर्पित करना चाहिए। और श्रृंगार अर्पित करने के बाद माता को श्वेत पुष्प, एक सफ़ेद रंग का पुष्प अर्पित करना चाहिए। और श्वेत रंग का पुष्प अर्पित करने के बाद माता को सुगंधित द्रव्य जैसे कि इत्र, अगर हम आज की भाषा में समझें तो हमें परफ्यूम इत्यादि वहाँ पर लगाना चाहिए। और परफ्यूम लगाने के बाद हमें उनकी आराधना करनी चाहिए और क्षमा याचना करनी चाहिए। इसके बाद आती है बात भोग की। तो माता को कोई भी श्वेत रंग का यानी कि सफ़ेद रंग का भोग अर्पित करना चाहिए। ऐसे में हम यदि खीर बना लें तो इससे अच्छा भोग और अन्यत्र कोई नहीं हो सकता। अर्थात मीठे में भोग में हम खीर अर्पित करें, यह माता को अत्यधिक प्रिय है। इसके बाद माता को हम एक पान अर्पित करें, कुछ फूल अर्प, फल अर्पित करें, उसके बाद कुछ दक्षिणा अर्पित करें। और देवी अपराध क्षमा स्तोत्र को यदि हम पढ़ नहीं सकते हैं तो MP3 संगीत के माध्यम से सुन लें। यदि ऐसा करते हैं तो देवी की कृपा आप पर अपार रूप में बरसेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जी
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, हमने जाना कि नवरात्र के प्रथम दिन माँ शैलपुत्री को कैसे प्रसन्न किया जाए, क्या हो आज का पूजा का विधि विधान। इसके साथ ही हमने जाना कि माँ शैलपुत्री का स्वरूप कैसा है। पीले रंग के वस्त्र धारण कर यदि आप माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना करते हैं तो माँ विशेष रूप से प्रसन्न होती है। तो आचार्य जी, आप स्टूडियो में आए, आपने बताया कि किस तरह से माँ का स्वरूप है, उनकी पूजा अर्चना किस तरह से की जाए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो बिल्कुल दर्शकों, माँ शैलपुत्री की कृपा आप सब पर बने रहे, इसी मंगल कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।
Santvani, दुख दाहनी सुखदायिनी।